डबल डेकर ट्रेन तयार कर भारती रेल के इतिहास में रेलकोच फैक्टरी कपूर्थला ने नया आयाम इस्थापित किया है आज इस आठ डिब्बों वाली डबल डेकर ट्रेन को मीडिया के सामने पेश किया गया करीब धाई करोड की लागत से तैयार हुआ इस ट्रेन का प्रतियक डिब्बा सभी सुविधाओं से लैस है 160 किलोमीटर प्रतिघंटे की रफतार से चलने वाली ये देश की पहली डबल देकर ट्रेन है इस विशेश गारी के प्रतियक डिब्बे में 128 सीटे हैं सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इन सीटों पर फायर प्रूफ कपड़ा लगाया गया है फिलहाल इस ट्रेन को हावड़ा धनबाद रेल लाइन पर चलाए जाने की योजना है देश का पहला एर कंडिशन डबल देकर कोच पूरा रेक इसका यहां से रवाना करने वाले हैं हम लोग इसको इस्टेनले को सौपेंगे और वहां पर इसको जैसा कि हमको ग्यात हुआ है कि हावड़ा धनबाद की बीच में चलाए जाएगा यह बातानुकूलित स्टेनलेस स्टील डबल देकर कोच देखने में आकर्शक होने के साथ साथ तकनीकी तोर पर भी उत्तम है मलत पर इसको जांबत की जी ही तोर रेकर टisterर इसको की कि प完了 półनोल यह बाद आ समी nosotros बीच में चलाएगेOS जानबस कराएग यह घकार आतानुकूलित्यों नबक्त्तार है यह झास् dei सतित्स्ट तोर्शक्ड़त्छ जाएप hmआ्झार्ग झाल!